तो दूस्तु लकनू सुपरजंस ने IPL 2024 में कई बड़े बदलाओं करने वाली है जहां लकनू सुपरजंस ने IPL 2024 के लिए अपने नए हेड कोच का ओफिसली अनौसमेंट कर दिया है तो इन लकनू सुपरजंस IPL 2024 में अपने कप्तान भी बदलने वाली है तो ऐसे में किसको लकनू सुपरजंस ने ने हेड कोच बनाया और कौन सा ओप प्लेयर होगा जो लकनू सुपरजंस की कप्तानी IPL 2024 में करने वाला मैसुड़ों में आपको बताने वाला हो तो दोस्तो वीडियो रहने वाली है काफी जाद इंपोर्टन वीडियो में अंततक ब आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाइगी तो आई चलो जो एफ वीडियो स्टार्ट करते हैं दूस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं लकनू सुपरजंस के ने हेड कोच की तो जैसे की IPL 2022 और IPL 2030 में लकनू सुपरजंस के हेड कोच एंडिफ्लावर थे अब ए रहने वाले हैं जिसका ऑफिसली अनॉंसमेंट हो चुका है अब बात करते हैं लकनू सुपरजंस के नए कप्तान की तो लकनू सुपरजंस की कप्तानी आई पील 2022 और आईपील 2030 में केल रहूल ने की थी हाला कि आईपील 2030 में कुछ मैच खेलने के बाद इंजट हो गयता और अपनी इंज़री के चलते हैं आईपील 2030 के कम्प्लीट सिजन से बाद में बाहर हो गयता है और उनकी जगे जो है कुरनाल पंडे ने लकनू सुपरजंस की कप्ता चामिल कर सकते हैं इस्टिव इसमित एक बहतरीन प्लेयर और उनको आईपील का काफ़ी जादा एक्सप्रियंट भी है और वो कई टीमों के कप्तान भी रह चुके है तो ऐसे में लकनू सुपरजंस आईपील 2024 में इस्टिव इसमित को कप्ताने बना सकती है के लवा इस ट कप्तान रह चुके है तो ऐसे में निकोलस पुरन भी काफ़ी बहतरीन कप्तान लखनू सुपरजंस के बन सकते हैं तो आपको क्या लगता है क्या केल राउल को आईपील 2024 में लखनू सुपरजंस को कप्तान बनाना चाहिए या फिर किसी और प्लेयर को कमेंट करके जरूर दोस्तों क्या जश्टिन लंगर आईपील 2024 में लखनू सुपरजंस को फाइनल तक पहुचा पाएंगे इस पर आपकी क्या रहा है कमेंट करके बता सकते हैं तो दोस्तों इस वीड़ाम बसीत नहीं अगर आपकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करदेना च वाचिं दिस वीडियो